Hi guys, I'm Prerna Malik and welcome back to Vegipedia.
Hello guys, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Vegipedia पर। भाई गर्मी का मौसम आ चुका है और गर्मी आते ये मैंगो आने स्टार्ट हो जाते हैं और आज हम इन मैंगो से आप सबको बताएंगे एक ऐसा रिफ्रेशिंग एनर्जेटिक ड्रिंक जिसे पीने से बहुत ही फ़ायदे होते हैं हम सबको। आज हम बनाने जा रहे हैं आम पन्ना, जिसे कि पीने से बहुत ही बेनिफिट है। एक तो ये हमें लू से बचाता है और बहुत ही रिफ्रेशिंग सा ड्रिंक होता है। बाहर से शॉप से खरीदी हुई कोल्ड ड्रिंक्स को ना यूज़ करते हुए अगर हम इसे घर पे बनाकर इसका सेवन करते हैं, इसे बहुत ही फ़ायदे हैं। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को बनाना। मैं यहाँ ले रही हूँ एक किलो कच्चे आम और मैंने इन्हें अच्छे से वॉश कर लिया है और अब हम इसका छिलका उतार लेंगे। इस तरह हम पिलर से इसका छिलका उतार लेंगे और आप देख रहे हैं सभी का मैंने छिलका यहाँ पर उतार लिया है। अब हमने इसे रफली चॉप करना है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं कट करना हमने इसे, बस हम रफली इसे चॉप करेंगे और इसकी बीच की गिटक निकाल देंगे। आप देख रहे हैं सभी को मैंने रफली चॉप कर लिया है। और अब हम लेंगे एक तरफ कढ़ाई, या आप कुकर का भी यूज़ कर सकते हैं, और इसमें पानी ऐड करेंगे। यहाँ मैंने तीन बड़े गिलास पानी का यूज़ किया है और इसमें ऐड कर देंगे हमने जो अपने मैंगो को काट के रखा था और इसे ऊपर से कवर कर देंगे। अब जब हमने इसे तब तक पकाना है जब तक इसमें अच्छे से बॉयल्ड नहीं आ जाता। और अब आप यहाँ देख रहे हैं यहाँ पर एक बॉयल्ड आ चुका है। अगर आपको मैं यहाँ पर मैंगो दिखाऊं तो आप देख रहे हैं बहुत ही सॉफ्ट हो चुके हैं, इजली कट हो रहे हैं। अब यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च पाउडर एक चम्मच, उबलते टाइम ही हमने इसमें बीच में डालना है। भुना हुआ जीरा का पाउडर एक से डेढ़ बड़े चम्मच, साथ ही साथ एक से डेढ़ चम्मच काला नमक, ये भी मैं उबलते टाइम ही सारा मसाला इसके बीच में डाल देंगे। और अब मैं यहाँ ऐड करूँगी चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। हमने यहाँ पर एक किलो आम लिए हैं तो इसमें एक किलो चीनी यूज़ हो जाएगी। और डिपेंड करता है कि आपके जो कच्चे आम हैं वो कितने खट्टे हैं और मीठे हैं, इस पे भी डिपेंड करता है कि चीनी कितनी इसमें डलेगी। तो आप देख रहे हैं चीनी हमने डाल दी है और अच्छे से बॉइल्ड आ चुका है, इसमें चुकी है। और अब हम इसके यहाँ पर गैस की फ्लेम जो है बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे और इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। आप चाहें तो मिक्सी में ग्राइंड करें, नहीं तो आप इसे ग्राइंडर से भी ग्राइंड कर सकते हैं। और आप यहाँ देख रहे हैं इसे मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर दिया है और ये अच्छे से गाढ़ा गाढ़ा हमारा जो है आम पन्ना यहाँ पर तैयार हो चुका है। अब हम इसे किसी भी एक कंटेनर में निकाल लेंगे। किसी भी आप कांच के कंटेनर में इसे स्टोर करके रख सकते हैं।
देख रहे हैं आम पन्ना हमारा ठंडा हो चुका है और मैंने इसे इस तरह कांच के कंटेनर में निकाल लिया है। आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आम पन्ने को सर्व कर लेते हैं। उसके लिए मैं यहाँ ले रही हूँ नींबू और नींबू से इस तरह इसके ऊपर ऐसे करूँगी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, मैं यहाँ पे थोड़ा सा डेकोरेट कर रही हूँ कि जिसे ये देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। आप देखेंगे इस तरह से मैंने इसके ऊपर यहाँ पे लगा दिया है। और अब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें आम पन्ना ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर तीन चम्मच आम पन्ना का इसमें यूज़ किया है। इसमें ऐड करूँगी आइस क्यूब और पानी। एक बार मिक्स कर लेंगे। तो आप देख रहे हैं हमारा आम पन्ना बनके तैयार हो चुका है। बहुत ही रिफ्रेशिंग सा खट्टा मीठा सा ड्रिंक बनता है, बहुत ही बेनिफिट है इसके। तो आप अपने लिए भी बनाएं, अपने बच्चों को भी पिलाएं। जल्द ही मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।